हेलो गईज केसे है आप लोग, स्वागत है आप लोगों का फिरसे मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा लिगत की मोटो ई-13 फोन में आप लोग टेट एंड टाइम को केसे सेट कर सकते हो अगर आपके पास एक Moto E13 phone है और इस phone में यह में आप लोगों को देट and time को set करना है आपको अपना यहापर date and time show हो रहेगा यहापर देख सकते हैं तो यह date and time जो यहापर गलत show हो रहे हैं आपको यहापर सही से ते time टाइम को set करना है या अगर आप लोगों को जान बूझ कर या पर date and time जो वो गलत set कर करके रखना है तो कैसे आप लोग इस date and time को जो है set कर सकते होगा इस तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसन आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गई इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं डेट एन टाइम को सेट करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फॉन के सेटिंग्स में जाना है शेटिंग्स में जाने के बात यहाँ पर से आप लोगों को स्क्रोल डाउन कर लेना है नीचे आप आप लोगों को एक option देखने को मिलेगा का इस system का तो इस system के option पर click कर दीजिए click करने के बाद यहापर एक date and time का एक option देखने को मिलेगा तो इस option पर click करेंगे click करने के बाद देख सकते हैं आपर एक option है set time automatically तिकलिए अगर आपके phone में यह on होगा तो आपके phone में automatically time set हो जाएगा तो अगर आप लोगों को manually time को set करना है तो इसको off किजिए, off करने के बाद date पे click किजिए और यहाँ पर आप लोगों को यार देखने को मिल जाएगा, जो भी यार आप लोगों को set करना है उसको select करते हैं आपका डेट सेट हो जाएगा उसके बाद टाइम पे क्लिक करेंगे और जो भी टाइम आप लोगों को लगाना है उस टाइम को यहाँ पर लगा दीजिए एम पीएम भी देखने को मिलेगा ठीए गजी ऐसा लगाने के बाद आप ओके पे क्लिक कर दीजिए आपका ट करेंग इस लगगाँ याद बाता के लिए बाद